आज अचानक से बारिश शुरू है और सब के मन हो गया पकोड़े खाने के पर घर में बेसन भी नहीं था और सबजिया भी नहीं थी फिर मैंने सुचा क्या किया जाए कि सभी इस मौसम को एंज्वाइ कर सके फिर मैंने पानी थोड़ा सा गरम किया और उसमें भिगो लिया दो कटूरी चावल और एक तरफ चढ़ा दिया आलू बलने को का और उसके बार अशके बार मैंने यह रवी तेयार की आए देखते हैं कि किस तरथे मैंने तयार की है तो पहले अगर चैणल को सब्सक्राइब किया है तो सब्सक्राइब कर लें आए और शाई आती है दो चावल साफ कार के लिए हैं इसे पिदूलिया Coffee आधे गंटे के लिए गुन विकुन पानी में विनों से नियूंचaggi इसे में दूल के चान के और ग्राइंडिंग जार में ले लिया है और अभी इसमें थोड़ा सा पानी एड़ करेंगे हम पानी एड़ किया हमेने तो यहां पी चावल अच्छी तरह से फूल गया थे तो यह देखें अगर टाइम है आपके पास तो दो तीन घंटे भी हो लें इसे चावल को यह देखें कुछ इस तरह की थिकने से है यह बिल्कुल हलका सा यह मैसूस हो रहा है जैसे सूजी रवा होता है उस तरह से हाथ में फीलिंग आ रही है तो बस इस तरह से हमें पीसना है और अभी इसमें हमें क्या डाल लेना है जो आलू मेने वाइल किये थे उसे रफली इस तरह से चौप करके इसमें एड कर लेना है यह बहुत अच्छा ऑप्शन है अगर आप फटा फट से कुछ त्यार करना चाहते हैं स्नैक्स या फ्रिटर्स इस तरह से तो आप बना सकते हैं यह देखें और मैंने स्टोरेबिल इस तरह से काफी सारी आइटम जिसे बना कि आप महीनों रखके आप फ्राइकर के आप इसे इंज्वाइब कर सकते हैं जरूर करिएगा यह देखें कुछ इस तरह से हमें मिक्षर मिला है और इसको बनाने मैंने पानी पूरा आधा गिलास जितना लिया था वो पूरा पानी डाल दिया है और इसे एक बड चिली फ्लेक्स अपने हिसाब से डालें जितना तीका है क्योंकि हरी मिर्शी भी दालेंगे और धनीय की पत्ती है कटी हुई नहां पे डाली मैंने हरी मिर्शी आइड कर ली तो थोड़ा सा तीखा जाहिए हमें और यहां पे नमक डाल दिया टेस के हिसाब से कि अच्छी तरह से कर लेते हैं यह देखें अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है तो यहां पे हम महीन कटे हुए प्याल डालेंगे प्याज थोड़ी बाद में मैंने डाला क्योंकि थोड़ा सा पतला हो जाता है इसलिए मैंने थोड़ा प्याज डाला है और अगर आप प्याज नहीं खाना चाहते हैं तो आप प्याज को वाइट करें यहां पे इसके बिना भी बहुत अच्छा बनता है अंदर से खूब अच्छी जालियां पड़ती है काफी करारे उपर से और अंदर से काफी जाली वाल इस जो भी साइज आपको पसंद है उसे साथ से आप इसमें डाले तो अब ही जब मैं पकोडे इसमें डाले उसमें मैंने फुल पर किया हुआ है क्यों कि यह तील ना सोख ले और इसके बाद हम मीडियम पर करेंगे क्योंकि बहुत नोपी यह यह तेल इसमें अन्दर चला जाएगा तो इसको मीडियम पे ही हमें करके सेखना है और कभी-कभी जब लगे कि थंडा हो गया है तो थोड़ा सा तेज कर लें आप प्लेम को केरफुली से पलट लें इस तरह से और अभी चिपके हुए हैं तो इसको हमें अलग करना है बहुत आराम से अलग हो जाता है मैंन अज़ने सिष्धित अलग हो जाते हैं इस तरह से कुछ अ मीडियम फेलें टले क्रिस्पी सिखियो करारा होने तक हल के ह हो जाते हैं तल यह समझ में आ जाता है कि यह हमारे प्रिटर्स त्यॉट नगेटे टल गया है पूरी तरह से त्यार निकालने के लिए यह देखे छोटी-छोटी से इसतरह पहत अच्किल लगते हैं देखने में भी और खाने में भी यह देखे तो इस तरह से अगर घर में कोई तो आप पटा फट से तयार कर सकते हैं, अगर 10 मिनट टाइम है और आप गरम पानी में चावल को भीगो के पीज़ के से तयार कर सकते हैं, एक क्रिस्पी क्रण्ची यह चावल के नगेट और एंज्वाय करें इस अचानक से बदल जाने वाले मौसम को, या फिर जब भी आपक नीखा चेट पकटा कुछ सी कृस्पी करा रहा है जुद्छ से चैट पकटा कर लेते है तल लेते हैं इसे फ्राई कर लेते हैं इस तरह से और अभी कुछ मिर्ची जो है वो मैंने तेल में डाल के इस तरह से फ्राई कर ली इसके साथ कफी अच्छी लगती है अगर जो भी चटनी आपको पसंद हो उसके साथ ये मिर्ची रखें इस पे अगर चाहें तो नीबू नम अपने मौसम को तो रेसिपी अगर पसंद आई हो तो प्लीज इसे शेयर करना लाइक करना ना भूलिएगा और अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करके इस फैमिली का हिस्सा जरूर बन जाए और बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आने वाली जो है उसकी नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तो फिर मिलते हैं आप से नई रेसिपी के साथ देख करें इस तरह की काफी सारी रेसिपी मेरे चैनल पर अपलोड है जो की प्लेलिस्ट में है आसानी से आपको मिल जाएंगी तो आप जरूर वहां जाके एक बाद चेक क साथ बाइ